नमस्कार दोस्तों, जय मां दुर्गा, हर हर महादेव। तो तुला राशि वालों सावधान। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे आप सभी के जीवन में बहुत बड़े परिवर्तन लेकर आने वाले हैं। सच्चाई सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, इसलिए अंत तक वीडियो में बने रहना। मैं आपको गारंटी देता हूं, आज तक आपको इतनी बड़ी जानकारी किसी और ने नहीं दी होगी। सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले माता रानी के भक्ति की वीडियो को लाइक कर दे, उसी के साथ कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा जरूर लिखें। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं, एक छोटी सी लड़की थी जिसका नाम रानी था। वो बात बात पर गुस्सा होती थी। उसकी मां उसे हमेशा समझाती थी कि बेटी रानी, जरा जरा सी बात पर गुस्सा होना अच्छी बात नहीं, लेकिन फिर भी उसके स्वभाव में कभी कोई बदलाव नहीं आ रहा था। वह बदल ही नहीं रही थी। एक दिन वह अपना होमवर्क करने में काफी व्यस्त थी और वहीं उसकी टेबल पर एक सुंदर सा कांच का बाउल रखा हुआ था। तभी गलती से उसके छोटे भाई के हाथ से वह कांच का बाउल गिर जाता है और गिरने से उसके कई सारे टुकड़े हो जाते हैं। अब क्या, रानी बौखला उठी, बहुत गुस्से में आ गई। तभी रानी के सामने उसकी मां आई और एक आईना लेकर आई और रानी के सामने उसकी मां ने एक आईना रख दिया। जब गुस्से में रानी ने अपने आप को आईने में देखा तो उसने पाया कि वह गुस्से में बहुत बुरी लगती है। उसकी शक्ल आईने में काफी खराब दिख रही थी। फिर क्या था, कुछ ही पलों में उसका गुस्सा छूमंतर हो गया। तब रानी की मां ने उसे यह बात समझाई कि गुस्से में हम कभी कभी बुरे लगते हैं और बहुत बुरे बुरे फैसले ले लेते हैं। और यही बात दोस्तों गुरुदेव आपको सिखाना चाहते हैं कि अगर कोई बात आपको मनवानी है तो बात मनवाने का रास्ता केवल प्रेम का रास्ता होता है। गुस्से में हमेशा बात बिगड़ जाती है। जो काम सुई से हो सकता है उसमें तलवार लाने की कोई आवश्यकता नहीं। बात सही लगी हो तो लाइक कर कर जय गुरुदेव जरूर लिख देना। आइए अब आपके राशिफल की ओर बढ़ जाते हैं। आज का दिन दोस्तों काफी हद तक आपके तनाव को कम करेगा। निश्चित तौर पर वित्तीय स्थिति में सुधार आएगा, लेकिन खर्चों में इजाफा हो सकता है। अगर काफी समय से दोस्तों पिछले कुछ समय के आपके काम अधूरे पड़े हैं तो वह तो पूरे हो जाएंगे, परंतु उसमें पैसा ज्यादा लगेगा। दिन के दूसरे हिस्से में दोस्तों लोग आपको फालतू की राय देंगे, जिसे आपको बिल्कुल भी नहीं मानना है। आप अपने फैसलों पर अमल रहे, अपने जो फैसले आपने लिए हैं उन्हें काफी सोच समझ कर लेना। जल्दबाजी किसी काम की नहीं करना है। खुशी के लिए दोस्तों आज आप नए संबंध की प्रतीक्षा करेंगे। पुराने रिश्तों में लड़ाई झगड़े आ सकते हैं, परंतु एक बात ध्यान रखिए कि छोटी छोटी बातों से रिश्ते टूटा नहीं करते। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, आज आपको अपनी कार्य कुशलता बढ़ाने के लिए नए नए तकनीकों का सहारा लेना पड़ सकता है। आप अपनी शैली में एक नए अंदाज से काम करेंगे, जिससे लोग आपका काम देखकर काफी प्रसन्न होंगे। अगर दोस्तों आज आपको किसी विपरीत परिस्थिति का सामना करना पड़े तो घबराए ना, जी हां दोस्तों, आप में इतनी काबिलियत है, खुद पर भरोसा रखें। खुद को आज जितना हो सके सकारात्मक रखने का आपको प्रयास करना होगा, क्योंकि अगर आपके अंदर नकारात्मक विचार प्रवेश कर गए तो बनते बनते काम भी बिगड़ जाएंगे। दोस्तों, गुरुवार का यह पावन दिन है तो आपको दो सटीक और शानदार उपाय बताने वाले हैं। इन दो उपाय को अगर आपने गुरुवार के दिन कर लिया तो आपकी जिंदगी इतनी हसीन हो जाएगी कि आपने कभी सपने में भी सोचा नहीं होगा। तो कान लगाकर सुनना। गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करना काफी शुभ माना जाता है, क्योंकि केले का पेड़ भगवान बृहस्पति से संबंधित है। इस दिन केले के पेड़ की विधिवत पूजा करने के साथ ही चने की दाल और गुड़ का भोग लगाएं। इसके साथ ही सात परिक्रमा उस पेड़ की आपको कर लेना है। ऐसा करने से दोस्तों कामों में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, परेशानियां दूर होती है और घर में जो नकारात्मक शक्तियां प्रवेश कर गई हैं वह भी समाप्त हो जाती है। साथ ही दूसरा उपाय दोस्तों, गुरुवार के दिन केले की जड़ लेकर एक पीले रंग के कपड़े में बांधकर गले में पहन ले। ऐसा करने से कुंडली में बृहस्पति ग्रह की स्थिति मजबूत होती है। साथ ही धन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं, जितनी भी परेशानियां आपके जीवन में चल रही हैं, धन आता है चला जाता है, घर में टिक नहीं पाता, तो इस प्रकार की सारी समस्याएं समाप्त हो जाएगी। अब दोस्तों आपको बता दें, इन 24 घंटों में पुराने किए गए निवेशों से आपको लाभ मिलेगा। जी हां दोस्तों, आय में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है। इस दिन आपको जिस खबर का इंतजार था वह खबर आपको मिल सकती है। साथ ही अगर आपके जीवन साथी किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे तो उस परीक्षा में उन्हें सफलता मिलेगी। आपको बस उनका हौसला अफजाई करते रहना है। जी हां दोस्तों, कोई अगर आगे बढ़ रहा है, तरक्की प्राप्त कर रहा है तो उसे रोकना नहीं है, बल्कि आपको उसका हौसला बढ़ाना है। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, पैसा लगाते समय इस दिन आपको काफी संभल कर आगे बढ़ना है। कहीं पर भी अगर आप पैसा लगाने वाले हैं तो ध्यान रहे, लोग इस दिन आपको अपनी बातों में फंसाकर, आपको अपनी बातों में उलझाकर आपसे काम निकलवाने का प्रयास करेंगे, परंतु आपको जागरूक रहना है। कहीं पर भी आंख बंद करके निवेश नहीं करना है, किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है, अन्यथा बहुत बड़ा नुकसान आपके माथे पड़ सकता है। साथ ही दोस्तों, जो लोग बेरोजगार हैं, काफी लंबे समय से रोजगार तलाश रहे हैं, कोई ऐसा धंधा तलाश रहे हैं जहां से उन्हें थोड़ा बहुत लाभ मिल जाए, तो दोस्तों आपको बता दें, इन 24 घंटों में आप अपने स्वयं के किसी नए कारोबार की, किसी नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। दिन बहुत अच्छा है, गुरु आपका साथ देंगे, जिससे कि हर क्षेत्र में आपकी स्थिति काफी मजबूत होती हुई नजर आएगी। उसी के साथ दोस्तों, आज आपको अपने माता पिता का आशीर्वाद लेना है। उनके आशीर्वाद से आज आप जीवन में बहुत आगे बढ़ पाएंगे और बड़ी बड़ी तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी कुछ खास, कुछ महत्वपूर्ण, कुछ आवश्यक बातें जो दोस्तों आपके आने वाले दिन को लेकर वीडियो में। दोस्तों, जो उपाय हमने आपको बताए हैं वह दिखने में तो बहुत साधारण है, परंतु उनका फल बहुत दमदार मिलता है, इसीलिए उन उपाय को अवश्य करना है। जी हां दोस्तों, बहुत बड़ी परिस्थितियों का निर्माण होगा, बहुत बड़े बदलाव आएंगे। कुछ बदलाव आपके लिए चमत्कारिक होंगे तो कुछ आपको बर्बाद कर देंगे। सीधी बात, नो बकवास, सावधानी भी बताऊंगा, उपाय भी बताऊंगा, क्या करना है क्या नहीं करना है सब कुछ बताऊंगा। बस आपसे इतना चाहूंगा कि आप अंत तक इस वीडियो को देखते रहे। परंतु उससे पहले रविवार का यह पावन दिन है तो सूर्य देव को नमस्कार करना होगा, जिसमें घमंड ना करें। और जो सच्चा सनातनी है वह इसी पल इस वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में लिखें जय सूर्य देव। जी हां दोस्तों, लाइक करें, कमेंट करें, सूर्य देव की कृपा बरसेगी, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं एक गुरुदेव की बहुत ही अच्छी सीख के साथ। दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं, एक कौवा था, उसे बहुत प्यास लगी थी। पानी की तलाश में वह इधर उधर यहां वहां भटके जा रहा था। उसे एक जगह एक घड़ा नजर आया। वह उस घड़े के पास पहुंचा। उसने देखा घड़े में पानी तो है। उसने पीने की कोशिश करी तो वह पी ना सका, क्योंकि उस घड़े में बहुत कम पानी था। तब कौवा अपना दिमाग दौड़ाता है और छोटे छोटे कंकर उठाकर लाता है और उसे गड्ढे में फेंकता जाता है। धीरे धीरे कर कर जब घड़े में कंकड़ भरा जाते हैं तब पानी धीरे धीरे अपने आप ऊपर आता है। कौवा पानी पीता है और अपनी प्यास बुझा लेता है। यह कहानी दोस्तों आप सभी ने बचपन में सुनी होगी। आपने इस कहानी का अर्थ बचपन में समझा होगा, परंतु आज हम आपको और अच्छे से समझा देते हैं इस कहानी के माध्यम से। दोस्तों, गुरुदेव आपको यह सीख देना चाहते हैं, यह प्रेरणा देना चाहते हैं कि जिंदगी में अपने प्रयासों को जारी रखिए। जी हां दोस्तों, हार मत मानिए, क्योंकि जो व्यक्ति हार मान जाता है, जो व्यक्ति थम जाता है, रुक जाता है, प्रयास करना छोड़ देता है, उसे जिंदगी आगे मौका नहीं देती। आपको दोस्तों अपने प्रयासों को जारी रखना होगा, अपनी कोशिशों को जारी रखना होगा। अगर आप कोशिश करना जारी रखोगे तो आपका भी समय आएगा। जिंदगी आपको सभी प्रश्नों का उत्तर देगी और आपकी भी जिंदगी खुशियों से रंग जाएगी। बात सही लगी हो तो लाइक कर कर राधे राधे जरूर लिख देना। आइए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आपके आज के खास महाराशि फल के बारे में। आने वाले 24 घंटे दोस्तों आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाले हैं।
जी हां दोस्तों, क्योंकि आपके ग्रह गोचर में जो आसार बन रहे हैं वह मामूली नहीं है। देखिए, मनुष्य का जीवन पूरी पूरी तरीके से उसके ग्रहों पर आधारित रहता है, उसके ग्रहों पर निर्धारित रहता है। यानी कि दोस्तों, हमारे जीवन में होने वाली एक एक घटनाएं, हमारे साथ घटने वाली एक एक घटना पूरी पूरी तरीके से ग्रहों पर निर्धारित रहती है। ऐसी परिस्थिति में दोस्तों, जब आपके ग्रह गोचर इस बात के संकेत दे रहे हैं तो आप समझ जाइए कि जिंदगी आपको एक नया मौका देगी। जो व्यापार करते हैं उन्हें इस दिन लाभ के आसार बन रहे हैं, उन्हें कारोबार के आसार बन रहे हैं। और दोस्तों, आपका कारोबार बहुत अच्छा इस दिन चल सकता है। जो नुकसान हो रहा था वह फायदे में बदल जाएगा। कोई पैसा अगर आपका कहीं अटका पड़ा है, कोई पैसा अगर आपका कहीं फंसा पड़ा है तो वह पैसा वहां से निकलेगा। धन प्राप्ति के नए नए मार्ग खुलेंगे, धन प्राप्ति के नए नए योग बनेंगे और मनचाहे लाभ होने के आसार बनते हुए नजर आ रहे हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए समय की मांग ज्यादा है। जी हां दोस्तों, इस दिन आपको मेहनत ज्यादा करनी पड़ सकती है। आपके हौसले बुलंद होंगे। अगर आप मेहनत करोगे, आपके उच्च अधिकारी आपका साथ देंगे। अगर आप मेहनत करोगे आपकी तरक्की होगी, अगर आप मेहनत करोगे। यानी कुल मिलाकर दोस्तों, आज आपकी जिंदगी आपसे केवल मेहनत मांग रही है, केवल परिश्रम मांग रही है। तो इस दिन परिश्रम करने से पीछे मत हटिए, कोशिश करते रहिए, मेहनत करते रहिए। समझ आएगा, जिंदगी अपना रास्ता खुद बनाएगी और आपको सारी खुशियां मिल जाएगी। विद्यार्थियों को बता दें, समय निराला है। आप इस दिन अपने गुरुजनों से गीते, अपने शिक्षकों से बात कर कर अपने भविष्य के बारे में फैसला ले सकते हैं, अपने करियर के बारे में निर्णय ले सकते हैं और आगे आपको क्या बनना है, आप किस फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, यह तय करने का समय आ गया है। इस दिन दोस्तों आपको चुन चुनकर फैसला लेना होगा, क्योंकि जिंदगी की परीक्षा आसान नहीं होती और इस दिन आपकी एक कठिन परीक्षा होने वाली है। साथ ही दोस्तों, रविवार का यह पावन दिन है तो यह न सोचें कि छुट्टी का दिन है, हम केवल आराम करेंगे। जी हां दोस्तों, ऐसा न सोचें। आपको इस दिन मेहनत करना है। अच्छे कर्मों को करने पर ध्यान दीजिए, अच्छे कर्म करिए, जैसे कि इस दिन आप किसी की सहायता कर सकते हैं, किसी बेसहारे का सहारा बन सकते हैं, किसी के दिल से मदद कर सकते हैं। ऐसे काम करिए दोस्तों, जो काम करने में आपको आनंद आए, जो काम करने में आपको मजा आए और जिस काम को कर कर आपको लाभ भी हो। जी हां दोस्तों, लाभ होना सबसे महत्वपूर्ण। जिस काम को करके लाभ हो, अच्छे कर्म करिए तो लाभ अपने आप मिल ही जाएगा। साथ ही दोस्तों, अगला उपाय है, इस दिन अगर कोई भी महत्वपूर्ण, किसी भी महत्वपूर्ण काम से आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो अपने मस्तिष्क से अपने माथे पर चंदन का तिलक लगाकर जाना। जी हां दोस्तों, रविवार के दिन चंदन की महत्वता एक अलग स्तर पर पहुंच जाती है।
और इस दिन अगर आप चंदन का तिलक लगाकर अपने महत्वपूर्ण कामों को करने जाओगे तो आपके समस्त काम बड़ी आसानी से पूरे होंगे और मनचाहे परिणामों की आपको प्राप्ति होगी। ध्यान रहे, चंदन का तिलक लगाकर घर से निकलना है। अब दोस्तों, आपको बता दें, पारिवारिक जीवन इन 24 घंटों में आपका शानदार रहेगा। जी हाँ मित्रों, घर परिवार वालों के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा। आप अपने जिंदगी के महत्वपूर्ण फैसले इस दिन बड़ी आसानी से ले सकते हो, परंतु एक बात ध्यान रखना, आपकी छोटी सी गलती इस दिन आप पर भारी पड़ सकती है। इसलिए कोई भी फैसला, कोई भी निर्णय लेने से पहले संयम बरतना आपके लिए बड़ा आवश्यक है। जी हां दोस्तों, एक बार कोई भी फैसला लेने से पहले दस बार सोच विचार करना, सौ बार सोच लेना, उसके बाद निर्णय लेना, क्योंकि अन्यथा बाद में काम बिगड़ सकता है, इसलिए जल्दबाजी ना करें। दोस्तों, आने वाले अगले इन 24 घंटे में आपको जिंदगी एक से बढ़कर एक मौके देने वाली है बेटा। आप भी जानते हो, इसलिए कुछ समय आपके लिए कितने कठिन रहे हैं। इसलिए कुछ दिनों से आपके जीवन में कितने बड़े बड़े दुख आए हैं, कई सारे संकट आपके जीवन में आए, लेकिन आपने बेटा कभी हार नहीं मानी। यही आपका सबसे मजबूत पक्ष है। लेकिन अब आने वाले अगले इन 24 घंटे में आपको जिंदगी बहुत बड़ा मौका देने वाली है। यूं समझ लेना कि यह आपके है जीवन का सबसे महत्वपूर्ण समय है। यदि यह मौका भी आपके हाथ से चला गया तो दोबारा आपको ऐसा मौका नहीं मिलने वाला। जीवन में दोस्तों, हमेशा अकड़ कर चलना ही सब कुछ नहीं होता। कभी कभी झुककर चलना भी बहुत काम आता है। कभी कभी शांति से आगे बढ़ना भी बहुत सही होता है। उदाहरण के तौर पर दोस्तों, अगर आपको समझाऊं तो हनुमान जी में काफी बल है। हनुमान जी जब लंका में घुसे तो वह अपना बड़ा आकार लेकर जा सकते थे, जिससे पूरी लंका पल भर में ध्वस्त कर देते। लेकिन उन्होंने छोटा सा आकार लिया, छोटा आकार धारण किया, क्योंकि वे दुश्मन की योजनाओं को समझना चाहते थे। इससे यही सीख मिलती है कि अगर आप छोटा बनने में हिचकिचाएंगे तो जीवन में आगे नहीं बढ़ पाओगे। बात सही लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम की गूंज जरूर लगा देना। आने वाले अगले 24 घंटों में बहुत अच्छी शुरुआत होने वाली है। मौका बहुत खास है, मौके पर चौका बना देना है। जी हां दोस्तों, क्योंकि किस्मत आप जानते हैं ऐसा मौका हर किसी को बार बार नहीं देती। और पिछले कुछ समय से जिस प्रकार से आपकी किस्मत चल रही है, बहुत से धोखे की आई, बहुत से संकट आपके कामों में आ रहे हैं। ऐसी परिस्थिति में दोस्तों आपको थोड़ा संभल कर इस दिन चलना होगा, परंतु ध्यान रहे, संभल कर चलने में जो मौके मिल रहे हैं वह हाथ से न निकल जाए। जो लोग व्यापार से जुड़े हैं, कारोबार से जुड़े हैं, उन लोगों के लिए समय बहुत शुभ रहने वाला है। इन 24 घंटों में दोस्तों मनचाहा लाभ आपको प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, मनचाहे लाभ की प्राप्ति होने वाली है।
जो काम बहुत लंबे समय से आपके नहीं बन पाए, जो काम करने की कोशिश आप काफी समय से करते आ रहे थे, वह काम आपके आसानी से पूरे होंगे। आसानी से आपके काम सफल होंगे और आप देखेंगे दोस्तों कि ऐसे ऐसे काम आपके पूरे होंगे जो कि काफी लंबे समय से अटके पड़े थे। साथ ही दोस्तों, आपके दुश्मन आपके खिलाफ कोई बड़ी चाल चल सकते हैं। ऐसे में आने वाले इन 24 घंटों में आपको अपने चारों ओर देखकर चलना होगा। जी हां दोस्तों, बहुत सतर्कता से आगे बढ़ना होगा, क्योंकि मित्रों आपको यह ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके दुश्मन कदम कदम पर आपके लिए जाल बिछा रहे हैं। बुधवार का दिन होने वाला है दोस्तों, तो आपको एक बहुत ही शानदार एक उपाय बताएगी देते हैं, जो कि इस दिन अगर आपने कर लिए तो बेड़ा पार हो जाएगा, इस बात की गारंटी है। बुधवार के दिन दोस्तों हरी मूंग की दाल का दान करना चाहिए। जी हां दोस्तों, मूंग की जो हरी दाल आती है उसका दान करें। साथ ही इस दिन परिवार के साथ हरी मूंग की दाल का सेवन करें। बुधवार के दिन दोस्तों मूंग की दाल खाना बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए प्रयास करें कि पूरा परिवार इस दिन हरी मूंग की दाल का ही सेवन करें। साथ ही ऐसा करने से दोस्तों कुंडली में बुध की स्थिति मजबूत होती है। आप सभी जानते हैं बुध ग्रह हमारे जीवन में बहुत गहरा प्रभाव डालते हैं। ऐसे में अगर बुध की स्थिति मजबूत करनी है तो बुधवार के दिन हरी मूंग की दाल का सेवन करना चाहिए। और अगर भगवान गणेश और मां लक्ष्मी की कृपा आप पाना चाहते हैं, साथ ही महादेव का आशीर्वाद हासिल करना चाहते हैं तो बुधवार के दिन शिवलिंग पर हरी मूंग की दाल अर्पित कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आर्थिक समस्या यानी पैसों को लेकर कोई समस्या चल रही है, आप बहुत प्रयास कर चुके हैं, बहुत कोशिश कर चुके हैं, परंतु अगर आर्थिक स्थिति में कोई सुधार नहीं आ पा रहा, बहुत दुख घर में रहता है, जीवन में बहुत दुख परेशानियां रहती हैं, तो आर्थिक समस्याओं से एवं कर्जों से मुक्ति पाने के लिए दोस्तों बुधवार बुधवार के दिन आपको भगवान गणेश स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। जी हां दोस्तों, ऐसा करने से भगवान गणेश का आशीर्वाद मिलता है और दोस्तों जीवन में उन्नति के मार्ग खुलते हैं। यह ध्यान रहे, ऋणहर्ता गणेश स्तोत्र का पाठ आपको करना है ताकि आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि आए। और दोस्तों जितना भी कर्ज आपके ऊपर है, पैसों की जितनी हानि आपके जीवन में हो रही है, धीरे धीरे वह सब समाप्त हो जाए। उसी के साथ दोस्तों आपको बता दें, नौकरी पेशा जातकों के लिए समय काफी अच्छा रहने वाला है। जी हां दोस्तों, अगर आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं तो तरक्की मिलेगी। आपके उच्च अधिकारी आपके काम से खुश नजर आएंगे, प्रसन्न नजर आएंगे। और दोस्तों आपकी सफलता में अब ज्यादा देर नहीं बची है। बहुत जल्द सफलता के दरवाजे खुलने वाले हैं। बहुत जल्द आप ऊंचे पद पर चलने वाले हैं। बहुत जल्द आप आगे बढ़ेंगे। बस आपको मन लगाकर सच्चे मन से काम करते रहना है।
इधर उधर किसी की बातों में ना आए। देखिए, लोग भटकाते हैं, भटकाने वाले आपको हजारों लाखों मिल जाएंगे। लोगों का काम केवल भटकाने का है, वह आपको भड़काएंगे, परंतु आपके अंदर यह शक्ति होनी चाहिए, आप में यह क्षमता होनी चाहिए कि आप अपना निर्णय एकदम ठोस रखें और एकदम सशक्त निर्णय पर आगे बढ़ते रहे। उसी के साथ जो विद्यार्थी हैं उन्हें बता दें, पढ़ाई लिखाई पर आपको इस दिन ध्यान देना होगा। जी हां दोस्तों, चैटिंग के भरोसे पास हो जाओगे। यह सोचकर मत बैठिए कि आप बिना कुछ पढ़ाई करें, बिना कुछ लिखे करें, ऐसे ही पास हो जाओगे, बिना कुछ मेहनत करे आगे बढ़ जाओगे, ऐसा नहीं हो सकता। मेहनत इस दिन आपको करनी होगी। काफी कठिन परिश्रम होने वाला है, काफी ज्यादा प्रयास करने होंगे, काफी मुश्किल आपकी राह होने वाली है, परंतु आप कर जाओगे अगर सही से मेहनत करी, सही से प्रयत्न करें, सही से कोशिश करोगे तो कर जाओगे। इसलिए दोस्तों ध्यान रहे अपने मन की आपको सुनना है, लोगों की नहीं, क्योंकि जहां पर आप लोगों की सुनना प्रारंभ कर देते हो वहां से आप अपने मार्ग से हट जाते हो। अपने मार्ग पर चलना है तो आपको केवल और केवल अपनी ही सुननी होगी। उसी के साथ दोस्तों, जो जातक बेरोजगार है, अपने आप का खुद का कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उन जातकों के लिए समय बहुत अच्छा रहने वाला है। जी हां दोस्तों, आने वाले इन 24 घंटों में अगर आप अपने स्वयं का खुद का कुछ नया कारोबार रखे है, नया व्यापार शुरू करना चाहते हो तो बेझिझक कर सकते हो। मनचाहे परिणामों की प्राप्ति होगी। बहुत अच्छी सफलता दोस्तों आपको मिलने वाली है। जो काम बहुत लंबे समय से पूरे ना हुए वह भी आप पूरे होंगे। तो दोस्तों यह थी कुछ खास, कुछ महत्वपूर्ण, कुछ आवश्यक बातें जो की थी दोस्तों आप क्या आने वाले दिन को लेकर वीडियो में। दोस्तों हमने आपको इस दिन का राशिफल बताया, उपाय बताए, समस्त बातों को अगर आपने ध्यान से सुना होगा, अगर आप इन पर अमल करोगे दोस्तों तो मनचाहे परिणाम प्राप्त करोगे, इस बात की गारंटी हम देते हैं।